सभी को नमस्कार। इस लेक्चर में 70 BPSC PT exam के पॉइंट ऑफ व्यू से Bihar Budget 2024-25 के साथ ही साथ जेंडर बजट का जो भी फैक्ट एंड फिगर है उसको, चाइल्ड बजट, ग्रीन बजट, इन सब का जो भी फैक्ट एंड फिगर है और ख़ास करके पीटी के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू जो इम्पोर्टेंट है उन सारे चीज़ों को मैं इस वीडियो में कवर करने जा रहा हूँ। लगभग सात आठ पेज में कुछ जो इन सब बजट में फैक्ट है जो कि एग्ज़ाम में पूछा जाता है तो उसको मैं इसमें हैंड रिटन लिख लिया हूँ। बाकी इस लेक्चर के दौरान जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट बिहार सरकार का जो पीडीएफ है उसका भी मैं हेल्प लूँगा। बस आप ये करें कि इस वीडियो को एक बार अभी देख लीजिए डेढ़ के स्पीड में, फिर सेकेंड बार एक बार और देख लीजिएगा। बाकी इसका मैं पीडीएफ, चाहे ये हैंड रिटन पीडीएफ है या जो ओरिजिनल पीडीएफ है वो भी मैं अंडरलाइन करके ग्रुप में टेलीग्राम में भेज दूंगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया गया है, आप वहां से ज्वाइन करके उसको एक बार पढ़ लीजिएगा। लास्ट ईयर जब एग्जाम हो रहा था सिक्स नाइन पीटी का, तो वहाँ भी मैं एक ही लेक्चर में, एक ही वीडियो में इन सारे बजट को कवर किया था और काफ़ी यूजफुल रहा था। कई सारे क्वेश्चन डायरेक्टली, खास करके जो गंगा डॉल्फिन का प्रश्न था और भी कई सारे जो क्वेश्चन जो इस बजट से पूछा था तो वहाँ से आपका आया था। एक चीज़ मैं और, लास्ट बार जब मैं बजट पढ़ाया था इसमें बेसिक भी मैं कवर किया था, जैसे कि राजकोषीय घाटा क्या होता है, राजस्व कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, इन सब का बेसिक में बजट का पूरा बेसिक भी बता दे। इसमें मैं नहीं बता पाऊंगा, अगर आपको बेसिक पढ़ना ही है तो मैं उस वीडियो का लिंक नीचे शेयर कर देता हूं। आप प्लीज़ अगर आपके पास टाइम है तो उस वीडियो का स्टार्टिंग का लगभग दस मिनट देख लीजिएगा, तो उसमें बेसिक जो भी बजट को लेके है उसमें मैं कवर कर दिया हूँ, क्योंकि थोड़ा टाइम की कमी है। आप भी थोड़ा सा टाइम को बचाइए और थोड़ा सा मेरा भी बचेगा, तो अगर टाइम है तो उसको देख लीजिए। बाकी इसमें वो सारे चीज़ें मैं डिस्कस कर दूंगा जो कि आपका एग्जाम में क्वेश्चन कोई छूटेगा नहीं। तो चलिए इस वीडियो को मैं शुरू करता हूं। एक चीज़ और मैं डिस्कस कर देता हूं। एक दिन शायद न्यूज़पेपर में बीपीएससी के चेयरमैन सर ने कहा था कि क्वेश्चन का लेवल टफ रहेगा। उस दिन से बहुत सारा कॉल या मैसेज आया कि आखिर क्वेश्चन किस लेवल का कितना टफ रह सकता है। तो जहाँ तक टफ का सवाल है, सिंपल सी बात आप क्या कीजिए, लास्ट कम से कम पाँच, पाँच साल का जो है ना यूपीएससी का जो कुछ जो क्वेश्चन है, जैसे हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी या करंट, कुछ उसका क्वेश्चन देखिए कि क्वेश्चन का क्या लेवल है। सिक्सटी नाइन एग्जाम हो चुका है, सिक्सटी एट एग्जाम हो चुका है, तो क्वेश्चन का जो लेवल रहेगा सिक्सटी नाइन पीटी को देखिए और यूपीएससी के पीटी को देखिए, इसी के रेंज, रेंज में रहेगा। तो इसलिए आप कम से कम पाँच साल का एक बार यूपीएससी का भी पेपर पीटी का देख लीजिए। और क्वेश्चन का टफ, जैसे कि बजट अभी मैं बताऊंगा तो पढ़ाऊंगा, उसमें बताऊंगा कि क्वेश्चन आखिर किस तरीके से पूछा जा सकता है। जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल बताता हूँ, आप जब इस पीडीएफ को जब साइट पे ओपन करें, जैसे कि यहाँ पे देखिए ये है कि करंट प्राइस पे बिहार का जो है ना जीडीपी, तो यहाँ देखिए दो हज़ार बाईस तेईस में जो रियल जो था, फिर जो बजट अनुमान तेईस चौबीस का था, फिर इस बार का एस्टिमेट चौबीस पच्चीस का है। तो आप देखिएगा ये आपको बढ़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है। तो क्वेश्चन ये सिंपल ये पूछेगा कि पिछले तीन ईयर से कि बिहार का जो जीडीपी क्या बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है, तो ये स्टेटमेंट बना के क्वेश्चन पूछा सकता है। या राजकोषीय घाटा पिछले तीन वर्षों से बिहार का बढ़ रहा है, कथन सही है या गलत है, ये कैसे होगा जब आपका नज़र इस फैक्ट पे होगा। तो क्वेश्चन का जब आप सही ढंग से पढ़ लेंगे ना हर एक चीज़ों को, तो क्वेश्चन नहीं छूटेगा, चाहे कितना भी वो टफ कर दे। तो मेरा सवाल, मेरा सिंपल ये कहना है कि टफ जो भी है ठीक है, वो पूछेगा बीपीएससी और यूपीएससी के जो भी रेंज में रहेगा उसको फंड रहेगा। लेकिन आप जो है जो भी टॉपिक पर हैं उस पर आपका अगर अच्छा पकड़ होगा, चाहे हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, करंट अफेयर्स हो, तो फिर टफ से क्यों डरना, ठीक ना। हाँ, बाकी कुछ लगभग एग्जाम से पहले मेरा सलाह ये होगा कि चार पाँच सौ एम सी क्यू सॉल्व कर लें या कुछ तीन चार टेस्ट पेपर दे लें, वहाँ एक बार अपना लेवल एक बार आप जरूर चेक कर लीजिए। तो इस पीडीएफ में जो कुछ जो चीज़ें आपको ध्यान रखना चाहिए वो मैं सिंपल बताने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए अभी जो 2024-25 में जो है बिहार का जो जीडीपी है, तो ये अभी आप डेटा याद रखिए, ये आपका नौ लाख छिहत्तर हज़ार पाँच सौ चौदह करोड़ है। इसको आप ऐसे बोल सकते हैं नाइन पॉइंट सेवन सिक्स लाख करोड़, अगर ऐसा ही पूछा सकता है। बाकी आप इफ एक बार एक दो बार डेटा अगर पढ़ेंगे तो आराम से इसको आप याद कर सकते हैं। फिर लास्ट ईयर का कुछ डेटा ये था, इसको एक बार देख लीजिए वीडियो पॉज करके, ठीक है ना। उसके पहले वाले का कुछ ये था, तो आप जब देखेंगे तो मोटा मोटी आपको बढ़ता हुआ दिखाई पड़ेगा। ये है जीएसडीपी बिहार का, और ये किस मूल्य पे है, ये करंट मूल्य पे है, मतलब कि ये वर्तमान मूल्य पे है, ये भी ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ और देखिए, जो बिहार का जो बाईस तेईस में जो ग्रोथ रेट था, तो वो पूरे देश में सबसे ज़्यादा टेन पॉइंट सिक्स फोर प्रतिशत था। ये भी अगर स्टेटमेंट बना के पूछेगा तो आपको यहाँ से क्वेश्चन बनना चाहिए। ये इस तरह क्वेश्चन लास्ट पहले भी पूछ चुका है कि जो comprehensive financial management system C F M S two point zero इसी फाइनेंशियल ईयर से लागू करने का निर्णय सरकार ने लिया है। इसका मेन जो पर्पस है कि बजट प्रक्रिया को एकदम अच्छा बनाना, ऑनलाइन करना, व्यय प्रबंधन का भी सही ढंग से मैनेजमेंट करने के लिए जो है ये C F M S two point zero लागू करने का निर्णय लिया गया है। और इसे देखिए, इस बार का जो बजट है उसका कुछ राजकोषीय नीति का कुछ उद्देश्य है। देखिए, पहला उद्देश्य तो ये है कि जो आपका जो फिक्सल डिफिसिट है इसको तीन प्रतिशत से कम रखना है, तीन प्रतिशत से क्या रखना है, कम रखना है। फिर जो राजस्व घाटा को समाप्त कर जो है ना रेवेन्यू जो है सरप्लस की ओर बढ़ना है उद्देश्य। फिर जो है सार्वजनिक व्यय को विकासात्मक मद में प्राथमिकता देना और सकल राज्य उत्पाद के अनुपात में जो कुल बकाया जो ऋण है ना उसको धीरे धीरे क्या करना, कम करना।
इस तरह का क्वेश्चन पूछे जाने का भरपूर चांस है। अगर सिंपल यही लाइन बना के देगा तो कौन सा कथन सही है, आप इसको अच्छे से, इसलिए मैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को ही आपके सामने दिखा रहा हूँ, मैं इसमें हैंड रिटन भी यूज नहीं किया हूँ, क्योंकि डायरेक्ट आपको यहीं से क्वेश्चन पूछेगा। तो इसको आप एक बार प्लीज़ वीडियो पॉज कीजिए, इसको पढ़ लीजिए, बाकी जो पीडीएफ है वहाँ से इसको एक बार जरूर रीड कर लीजिएगा। अब देखिए, अगर स्टेटमेंट बेस्ड पर क्वेश्चन पूछेगा, राजकोषीय घाटा मतलब ये है कि सरकार जो उधार ली है, तो यहाँ पे राजकोषीय घाटा दो हज़ार बाईस तेईस में 5.97 प्रतिशत था, ठीक ना। जो केंद्र सरकार ने जो टारगेट दिया था उससे कहीं अधिक था। टारगेट था कि 3.5 रखना है, लेकिन हो कितना गया था, 5.97 हो गया था, ठीक ना। तो अब यहाँ देखिए, ये इसको सिर्फ आप देख लीजिए, 5.97, लास्ट ईयर two point, two point nine eight, और अभी भी कितना अनुमान है, 2.98 प्रतिशत का अनुमान है। लास्ट ईयर भी इस बार बराबर है, और ये क्वेश्चन यहाँ से आपको पूछा जा चुका है। तो बस आप थोड़ा सा जो है ना चीज़ें ध्यान रखिएगा। और ये F R B M act जो है उसके तहत जो है ना ये 3% का भी लक्ष्य है। इस बार का जो राजस्व अधिशेष है वो देखिए यहाँ पे है आपका एक हज़ार एक सौ इक्कीस करोड़ है। देखिए लास्ट बार इतना, इस बार इतना घटा है, ठीक ना, और यहाँ ये निगेटिव में था। तो ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन के लिए आप रेडी रहिए। कब? जब आप ऐसे डेटा को सही से पहचानेंगे, कहाँ घट रहा है, कहाँ बढ़ रहा है, और कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन गलत है, वहाँ आप उसको अच्छे से आइडेंटिफाई कर पाएंगे। सरकार को जो प्राप्तियां होती है वो भी देखिए, यहाँ पे 22-23 में यहाँ पे, यहाँ पे आपको बढ़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है, बढ़ रहा है, बस इसको आप ध्यान रखिएगा। बाकी जो रेवेन्यू जो कलेक्शन सरकार का हो रहा है, इसमें देखिए लिखा हुआ है 24-25 की कुल प्राप्तियों में जो राजस्व प्राप्ति का हिस्सा इक्यासी पॉइंट थ्री वन परसेंट है। सबसे क्या हो रहा है इसमें ज़्यादा एक डेटा आपको अगर स्टेटमेंट बेस बना के क्वेश्चन पूछेगा तो इसके लिए आप तैयार रह सकते हैं। देखिए कुल बकाया ऋण जो है, देखिए ये भी सरकार का बढ़ रहा है, इसी को कम करने का जो है एक प्राथमिकता भी मैं आपको बताया, तो ये भी चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इस जो बजट का दो हज़ार चौबीस पच्चीस का ना राज्य सरकार द्वारा कई प्राथमिकताएं निर्धारित की गई, जिसमें कुछ है, देखिए इसमें 8 है, इसको याद रखिए। नियुक्ति और रोजगार देना, महिला को सशक्ति करना, विभिन्न क्षेत्रों का वेलफेयर करना, स्वास्थ्य पर ध्यान देना, शिक्षा पर, कृषि और ग्रामीण विकास पर, इंडस्ट्री और उद्यमी को विकास करना है, और पर्यावरण संरक्षण और हरित विकास। ये सारे आप याद रखिए। पूछ देगा कि प्राथमिकता कौन शामिल नहीं है, कौन शामिल नहीं है का जवाब देने के लिए कौन शामिल है वो तो पता होना चाहिए ना। बहुत आसान है, रोजगार नियुक्ति, महिला सशक्तिकरण, विभिन्न वर्गों का कल्याण, स्वास्थ्य, शिक्षा है, कृषि का विकास है, उद्योग है और पर्यावरण संरक्षण। इसको एकदम अच्छे से याद रख लीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बनना तय है।
अब रुपया कहाँ से आता है, यहाँ इस तरह क्वेश्चन यूपीएससी भी पूछता है, तो सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ से आएगा, केंद्रीय करों में राज्य का जो अंश होगा 40.52% फर्स्ट नंबर पर रहेगा। सेकेंड पे देखिए यहाँ पे क्या है, लगभग 19.47, यहाँ देखिए कितना राज्य सरकार के कर, फिर तीसरे नंबर पर केंद्र सरकार के सहायता अनुदान से, मतलब इन दोनों को जोड़ के लगभग देखिए लगभग उनसठ परसेंट के आसपास है, ठीक ना। ये भी आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि यहाँ पे इस बजट में ऐसा स्टेटमेंट बना के दिया गया है, ठीक ना। चलिए अब रुपया कहाँ जाता है, तो कहाँ जाता है, हम देखिए सबसे अधिक खर्चा कहाँ हो रहा है, सामाजिक सेवाओं पे, फिर समान सेवाओं पे, आप इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कुछ देखिए बजट तेरह फरवरी 2024 को पेश किया गया था सम्राट चौधरी जी के द्वारा। बाकी देखिए टोटल जो व्यय है, ये अगर आपको डेटा अगर याद है तो रख लीजिए, दो लाख अठहत्तर हज़ार सात सौ पच्चीस पॉइंट बहत्तर करोड़, ठीक है ना। या इसको ऐसे भी बोल सकते हैं two point seven eight lakh crore, ये भी ऐसे भी अगर शॉर्ट में अगर याद रखना। बाकी आप कोशिश करें कि कम से कम ये इसको इस डेटा डेटा को छोड़ दिए, इतना आप याद रखें, ठीक है ना। इतना खर्चा है और कितना रिसिप्ट होगा, ये दो लाख अठहत्तर हज़ार नौ सौ पच्चीस करोड़ है, तो आप ये भी डेटा याद रखेंगे। इसको छोड़ दीजिए, ये तो बहत्तर point point seven two point seven ये तो नहीं भी रखें कोई दिक्कत नहीं है। हाँ आपको बताया रेवेन्यू सरप्लस राजस्व अधिशेष कितना है, एक हज़ार एक सौ इक्कीस पॉइंट इकतालीस करोड़, ये भी याद रखिएगा। जो जीएसडीपी का point zero point one one percent है, ये पूरा पूरा आपको फैक्ट ही एक दो बार पढ़ेंगे या वीडियो देखें आपको याद हो जाएगा। बाकी राजकोषीय घाटा की जहाँ तक बात है उनतीस हज़ार पंचानवे crore four point four two crore है, ये डेटा याद रखिएगा। जो जीएसडीपी का कितना है टू पॉइंट नाइन एट है, मैं जैसा कि आपको अभी बताया, ठीक ना। चलिए इसको ध्यान रखिएगा। बाकी डिपार्टमेंट वाइज कितना कितना खर्चा मैं इसको आगे भी करूँगा, लेकिन हाँ शिक्षा विभाग में सबसे ज़्यादा है, फिर ग्रामीण, फिर समाज कल्याण। ये अगर पूछ देगा ऐसे करके किस में ज़्यादा है तो आप इसको भी थोड़ा ध्यान में रखिएगा। और अभी बताएँ कि F R B M act के जो है ना, एक्ट के तहत ही जो है ना तीस प्रतिशत सॉरी तीन प्रतिशत अधिकतम राजकोषीय घाटा करने का लक्ष्य है। बाकी देखिए जैसा अभी मैं आपको बताया, यहाँ पे फैक्ट ये बजट का पूरा फैक्ट ये कहता है रेवेन्यू रिसिप्ट, कैपिटल रिसिप्ट और जीएसडीपी, ये सब सरकार बिहार का क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। कथन बना के पूछ देगा रेवेन्यू रिसिप्ट घट रहा है नहीं बढ़ रहा है, तो ये सब आप मतलब कथन बना के क्वेश्चन ऐसा पूछा सकता है, ठीक है ना। बाकी बजट का तो एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक होता है, ऐसा आपको पता है। हाँ कुछ बजट और जैसे कि बिहार सरकार जनरल बजट जो है शुरू किया था अठारह दो हज़ार आठ नौ में, ग्रीन बजट किया एक बीस इक्कीस में शुरू किया, चाइल्ड बजट कब किया तेरह चौदह में, और इकोनॉमिक सर्वे ग्यारह बारह से। तो ये आप कुछ डेटा जो है ना याद रखिएगा।
बाकी हाँ, F R B M act की जहाँ तक बात है तो ये 18 फरवरी 2006 से लागू किया गया है। बजट के साथ राजकोषीय नीति इसका मतलब अच्छा हो, इसका मेन पर्पस है, ठीक ना। बाकी आपके बजट के पीडीएफ में ये भी लिखा है 2005-6 से 2015-16 तक जो ग्रोथ रेट जो है ना दो अंकों में रहा था, मतलब कि 10% से ज़्यादा, और 22-23 में जो है ना ग्रोथ रेट हाईएस्ट है, ये दे, देख लीजिएगा। बाकी C F M S two point zero का मैं बात कर ही दिया, ठीक ना। चलिए उसके बाद जो है ना आगे चलते हैं कुछ और फैक्ट एंड फिगर की ओर जो है। हाँ, एक फैक्ट इसमें और दिया है, दो हज़ार चार पाँच से राज्य सरकार ने जो राजस्व घाटा को समाप्त कर राजस्व अधिशेष अर्जित करना शुरू किया, ये याद रखिएगा दो हज़ार चार पाँच से ही। ये, ये मतलब पीडीएफ में स्टेटमेंट है, मैं वही यहाँ के लाया हूँ, ठीक है। एक और ध्यान रखिएगा, एक बिहार कार्यपालिका रूल सेवन नाइनटीन सेवेंटी नाइन है, जिसमें क्या किया गया, जो 45 नंबर पर अब खेल विभाग को लाया गया है। इसी, इसी रूल के जरिए ये खेल विभाग अलग किया गया है, कला संस्कृति एवं युवा विभाग से अलग करके खेल विभाग बनाया गया है बिहार में, ठीक ना। बाकी बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति दो हज़ार सोलह में जो है ना पर्यटन को उद्योग का दर्जा दिया गया है, ठीक ना। और बिहार सरकार हाल फिलहाल में पिछले साल बिहार पर्यटन नीति 2023 लाया गया है, जिसके तहत जो भी पर्यटक के क्षेत्र उसको विकास किया जा रहा है। देखिए क्वेश्चन सिंपल ये कहेगा, ऐसा पूछ सकता है, बिहार सरकार पर्यटन को उद्योग का दर्जा किस नीति के तहत दिया है, ये आप याद रखिएगा। तो इसलिए ये आपके बजट के पीडीएफ में है, आप अगर ओरिजिनल पीडीएफ पढ़ेंगे तो ये सब चीज़ आपको मिलेगा। बाकी बिहार एक आईटी पॉलिसी 2024 में आया, ये भी एक बार याद रखिएगा, ठीक। चलिए, आपको पता है कि बिहार सरकार कृषि रोड मैप तो लागू बिहार, बिहार में की है। तो फर्स्ट जो आया था वो फर्स्ट था 2008 से लेकर 12 तक, इसका 17 फरवरी 2008 को इसका उद्घाटन हुआ था। फिर दूसरा 12 से लेकर 17 तक, तीसरा 17 से लेकर 23 तक, और चौथा भी 23 से लेकर कब तक है, 28 तक। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, तो 11 में ही कृषि कैबिनेट बनाने वाला बिहार जो है ना ये फर्स्ट स्टेट था। तो ये कुछ फैक्टर फिगर आपको पीडीएफ में था। अब जो बजट जो भाषण है 69 में बजट भाषण से क्वेश्चन पूछा है बीपीएससी ने, ठीक ना। तो वही चीज़ मैं यहाँ पे बजट भाषण का जो इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं वो बताने की कोशिश करता हूँ। देखिए बजट फिगर जो कहता है आपका फर्स्ट लाइन जो वित्त मंत्री सम्राट चौधरी का यही है, राज्यपाल को कहते हैं, महोदय राज्य के लिए गर्व की बात है कि विगत दस एक दशक में, विगत एक दशक में जो है सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी के आकार में जो है ना डेढ़ गुना से भी ज़्यादा वृद्धि हुआ, तो वन पॉइंट सेवन वृद्धि हुआ है। तो अगर यही स्टेट बढ़ा के पूछ देगा तो आप वृद्धि नहीं हुआ है, हुआ है, जब आपको पता होगा तो आप उसको बना देंगे। बाकी इसमें ये भी लिखा गया जो मातृ मृत्यु दर है वो उसका जो रेट है नेशनल लेवल से बेटर है, ठीक ना। और स्कूलों में जो ड्रॉप आउट जो बच्चे करते हैं उसमें भी कमी आई है, ये सब वहाँ पे चीज़ें लिखा गया है, ठीक ना। चलिए जीविका जो समूह है वो स्वच्छता में भी काम कर रही, स्वच्छता के अभियान में भी काम कर रही है। स्वच्छता क्षेत्र में उपलब्धि के लिए भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय ने ही स्वच्छता ही सेवा के पुरस्कार के अंतर्गत जो है ना जीविका दीदी को क्या किया है, पुरस्कृत किया है। बाकी ये तो एग्जाम में हर एक साल मेरे ख्याल से पूछा जा रहा है, नीति आयोग के रिपोर्ट के अनुसार बिहार में गरीबी, तो वहाँ पे चीज़ें आपका फैक्ट काफ़ी अच्छे से दिया है। जो मल्टीपल पॉवर्टी इंडेक्स है उसमें कहा गया है 2015-16 में जो है ना बिहार में गरीबी रेट इक्यावन पॉइंट एट नाइन परसेंट था, जो 19-21 में घट के कितना हो गया, तैंतीस पॉइंट सेवन नाइन परसेंट हो गया। अट्ठारह पॉइंट थर्ट, अट्ठारह पॉइंट तेरह परसेंट का क्या हुआ है गिरावट। इस सब डेटा प्लीज़ आप याद रखिए क्योंकि यहाँ से डेटा को क्वेश्चन पूछा है। और इसमें यह भी कहा गया है इन वर्षों में 2.25 करोड़ लोग जो है ना गरीबी से क्या आए हैं, बाहर आए हैं। तो यहाँ से मेरे ख्याल से एक क्वेश्चन जो है ना बन सकता है, जैसे कि अभी तक बीपीएससी का इतिहास रहा है। एक चीज़ बताना भूल गया, कृषि रोड मैप 4 में सब मिला के 1.62 लाख करोड़ खर्चा करने का लक्ष्य रखा गया है और ये 18 अक्टूबर 2023 को राष्ट्रपति महोदया जी ने इसका जो ना उद्घाटन किया है। बिहार को खाद्यान्न उत्पादन के लिए केंद्र सरकार जो है ना एग्रीकल्चर लीडरशिप अवार्ड दिया है खाद्यान्न उत्पादन के लिए। बिहार सरकार बिहार लघु उद्यमी योजना शुरू किया है। अभी जो जाति आधारित जनगणना हुआ उसमें 94 लाख करोड़ परिवार जो आर्थिक रूप से कमीर चिन्हित हुए हैं उनके उत्थान के लिए उनके परिवार के कम से कम एक मेंबर को जो है ना इस योजना के तहत स्वरोजगार हेतु अधिकतम 2 लाख अनुदान देने की बात है। मिनिमम परिवार के एक मेंबर को स्वरोजगार के लिए 2 लाख अनुदान और जिसमें कि लोग सूक्ष्म उद्योग स्थापित करेंगे। अब अगर क्वेश्चन बीपीएससी स्टेटमेंट बना के पूछेगा कि बिहार लघु उद्यमी योजना पर विचार कीजिए, ठीक ना, इसमें पूछेगा परिवार मिनिमम परिवार के सभी व्यक्ति को या एक व्यक्ति को सेल्फ रोजगार के लिए 4 लाख अनुदान नहीं 2 लाख, सूक्ष्म उद्योग स्थापित होगा या भारी उद्योग स्थापित होगा, तो ये स्टेटमेंट बेस बना के क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बस आप याद रखिए इस साल के लिए 250 करोड़ रुपया इसमें दिया गया, अगले साल के लिए इसमें 100 करोड़ रुपया खर्च करने का जो है ना बात किया गया है। बिहार सरकार का लक्ष्य है 2024-25 में जो है ना नवीकरणीय ऊर्जा से 35% जो है बिजली का उत्पादन करना है। ये 15-16 में 13% था, 35% 24-25 में टारगेट है, याद रखिएगा। अब दो बार शायद क्वेश्चन पूछ चुका है, जैसे कि सात निश्चय जो योजना पार्ट वन दो हज़ार पाँच से लेकर बीस तक चला, पार्ट टू बीस से पच्चीस तक है। तो पार्ट वन जो पहला जो सात निश्चय योजना था उसमें क्या नहीं शामिल था, इसे यहाँ देखिए, युवाओं पर फोकस किया गया है, महिलाओं पर फोकस किया गया है, बिजली पर फोकस किया है, जल पर फोकस किया गया था, हर घर पक्की गली नाली पर फोकस किया गया था, शौचालय निर्माण की बात था और अवसर बढ़ने की बात था। तो क्वेश्चन शायद सिक्सटी एट या फिफ्टी पूछा था, क्या नहीं है इसमें, बच्चा शामिल नहीं है, बच्चा ऐसा करके कुछ क्वेश्चन पूछा था, तो आप इसको देख लीजिएगा। इस बार में देखिए क्या फिर युवा पर फोकस किया गया है, फिर महिला पर फोकस है, खेतों में सिंचाई नया आया है, गांव समृद्ध और गांव पर फोकस किया गया, शहर पर फोकस किया गया है और सड़क पर भी फोकस कर स्वास्थ्य पर भी फोकस किया गया। देखिए पार्ट टू सात से वन जो था, टू में देखिए डिफरेंस आप एक देख लीजिए, युवा तो कॉमन हो गया, ठीक है ना, महिला भी कॉमन हो गया। अब देखिए सिंचाई यहाँ पे आपको अलग से दिखाई पड़ेगा, एक याद रखिएगा। फिर देखिए आपका जो है गांव और शहर पर फोकस किया गया है, तो ये सब देख लीजिएगा। और इसमें इस बार पहले बार में स्वास्थ्य नहीं था, इस बार स्वास्थ्य पर फोकस किया गया। तो क्या नहीं है क्या है, तो एक बार प्लीज इसको याद रख लीजिए। एक और ध्यान रखिएगा, दो हज़ार चौबीस पच्चीस में जो सात निश्चय योजना टू जो है इस पर जो है ना पाँच हज़ार चालीस करोड़ रुपया खर्च करने का जो है ना इस बार लक्ष्य है इस बजट में। बाल हृदय योजना दो हज़ार इक्कीस से शुरू किया गया था, ये आपके पीडीएफ बजट के फैक्ट में है। एक योजना है, इसका नाम है सतत जीविकोपार्जन योजना। ये जो poor family, S C S T और जो अन्य जो गरीब वर्गों के लिए है, जो शराब और ताड़ी के व्यापार से जुड़े हुए थे, ये पूरे राज्य में लागू है। वैसे परिवार जो इस बिजनेस से जुड़े हुए थे उनको एक से लेकर दो लाख रुपये तक सहायता राशि दी जाती है परिवार, ताकि वो निवेश कर पाए। निवेश में सहयोग के लिए एक से लेकर दो रुपये इसमें दिया जाता है, एक से लेकर दो लाख रुपये। ये योजना का नाम है सतत विकास जीविकोपार्जन योजना। तो यहाँ से कथन बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक ना। एक परियोजना है, उसका नाम है स्वच्छांगिनी परियोजना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पटना नगर निगम की जो फलम बस्ती की महिलाएं हैं उसमें उद्यमिता बढ़ाने हेतु जो है ना ये योजना चलाया गया है। और ये महिलाएं जो है ना गणतंत्र दिवस इस बार का जो हुआ तो उसमें भी ये लोग महिला लोग भाग ली थे, ऐसा पहली बार हुआ था। ये महिलाएं दिल्ली में जो गणतंत्र दिवस हुआ था दो हज़ार चौबीस में उसमें भाग ली थी। और जो फतेह जो में फिर ये पूरे राज्य में मतलब शहर और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों के लिए। चलिए अब नेक्स्ट इसमें एक फिगर ये और आज के शायद न्यूज़पेपर में दिया है, होमी भाभा कैंसर हॉस्पिटल कहाँ, मुजफ्फरपुर में खुल रहा है। बापू परीक्षा भवन कुम्हरार पटना में। देखिए पटना में कहाँ, आपको फन यहाँ से भी पूछा जा रहा है। दरभंगा में फिरोजा तैरता हुआ फ्लोर प्लांट खुला था।
बना था, तो वो किस जगह लोकल शायद फरीदाबाद पूछ दिया था, तो आपको लोकल पर भी ध्यान रखना पड़ेगा एग्जैक्ट वो कहाँ पे स्थापित हो रहा है। चलिए, सेंटर ऑफ एक्सलेंस का विकास किया जा रहा है पान के विकास के लिए, कहाँ पर ये? बिदुपुर वैशाली में, इसको ध्यान रखिएगा। तेरह जिला में जिला में जो है ऑर्गेनिक कॉरिडोर बनाया गया गंगा के किनारे, जहाँ पे ऑर्गेनिक खेती हो रहा है। अड़तीस जिला के 190 गांव में जलवायु अनुकूल अनुकूल कृषि कराया जा रहा है, ठीक ना। चलिए, बिहार राज्य फसल सहायता योजना पोर्टल है एक, मतलब कि बिहार में अगर मतलब कभी कोई बाढ़ आ गया, कभी कुछ आ गया आ गया तो सहायता राशि के लिए जो है ना एक पोर्टल बनाया गया है। इस पोर्टल को जो है ना भारत सरकार ई गवर्नेंस के क्षेत्र में जो है ना अवार्ड ऑफ एक्सेलेंस दिया है, ये ध्यान रखिएगा। इस तरह क्वेश्चन पूछा जाता है किस पोर्टल को? बिहार राज्य फसल सहायता योजना पोर्टल को ई गवर्नेंस श्रेणी में अवार्ड ऑफ एक्सेलेंस भारत सरकार के द्वारा दिया गया है। सिक्सटी एट में शायद यहाँ से क्वेश्चन पूछा है ये, कृषि संयंत्र बैंक किस योजना के तहत स्थापित किया जाता है? तो मुख्यमंत्री हरित कृषि संयंत्र योजना के तहत, ठीक ना। चलिए, एक सिंधवारनी जलाशय ये मुंगेर खड़गपुर में है। एक कुंड घाट जलाशय, मतलब इसका इसका पुनरुद्धार किया जा रहा है, बजट में इसका जिक्र किया गया है। ये जमुई सिकंदरा के सिकंदरा में है और ये बहुआर नदी के बगल में है, ये आप इसको ध्यान रखिएगा। अभी बिहार अभी बिहार में जो है ना छठे राज्य वित्त आयोग की सिफारिश चल रही है। छठे वित्त आयोग की, छठे वित्त आयोग की अनुशंसा पे जो भी योजनाएं हैं उसका भुगतान करने के लिए जो है ना एक ई ग्राम पंचायत बिहार पोर्टल बनाया गया है। और ये पोर्टल कब से काम कर रहा है? 12 अक्टूबर 2023 से। ये एकदम अच्छे से याद रखिएगा, ये ई ग्राम पंचायत बिहार पोर्टल आपका ये काम कर। बाकी कुछ कुछ चीज़ें जो कि आपको डायरेक्ट मैं इसका कटिंग ले लिया हूँ बजट के पीडीएफ से, इसको एक बार मैं रीड कर देता हूँ, समझा भी देता हूँ। जैसे कि यहाँ देखिए लिखा हुआ है फैक्ट, इसमें एक कि फैक्ट लिखा हुआ है, बिहार की इकोनॉमी का विकास कृषि के विकास पर निर्भर है। राज्य की सेवेंटी सिक्स प्रतिशत आबादी कृषि कार्य पर आश्रित है, ठीक ना। बाकी आठ से कृषि रोड मैप लागू है, ये सब बता ही दिया मैं, ठीक ना। हाँ, एक जानने की और चीज़ है, कृषि रोड मैप चूँकि जो कार्यक्रम को काफ़ी अच्छे से लागू किया गया, इसके लिए दो ग्यारह बारह में चावल के लिए, बारह तेरह में गेहूं के लिए, पंद्रह सोलह में मक्का मोटे अनाज के लिए, सोलह सत्रह में मक्का मोटे अनाज के लिए तथा वर्ष सत्रह अठारह में गेहूं उत्पादन उत्पादन के लिए भारत सरकार द्वारा पांच कृषि कर्मण पुरस्कार दिया गया है। यहाँ से क्वेश्चन बीपीएससी पूछ चुका किस किस फसल के लिए, चावल के लिए, गेहूं के लिए, मक्का के लिए, मक्का के लिए, ठीक ना। ये तीनों प्लीज एक बार आप याद रखिएगा। पूछ देगा दाल, तो दाल के तो मिला नहीं है। देखिए क्वेश्चन यहीं से पूछेगा, जिसमें मिला है अगर वो आपको हंड्रेड परसेंट याद है, जिसमें नहीं मिला है तो वो तो वहाँ आप टिक कर ही लीजिएगा। यही इस बार एग्जाम में यही गेम होने वाला है, ठीक ना। जिनको इतना क्लिक कर जाएगा वो उनका जो एग्जाम निकल सकता है। नदी जोड़ने की योजनाएं और जो मृत नदियों को फिर से जीवित करने का प्रयास बिहार सरकार कर रही है, जिसमें कि तीन का याद रखिएगा, बागमती बूढ़ी गंडक, ठीक ना, फिर बागमती बूढ़ी गंडक हो गया, फिर आपका यहाँ पे है आपका गंडक, अकाली, नाला, छारी, गंडकी, माही नदी। इसे खाली देख लीजिएगा, मतलब कि मृत नदियों को पुनर्जीवित करने का यहाँ पर सरकार जो है ना प्रयास कर रही है। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, कैमूर वन अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व घोषित करने के लिए एन टी सी ए की सैद्धांतिक मंजूरी मिल गई है, ठीक ना। ऐसा दूसरा होगा बिहार में। बाकी आ, बिहार के तीसरे चिड़ियाघर के रूप में रानीगंज जैविक उद्यान अररिया की स्थापना समझ कार्रवाई प्रगति पर है। फिर देख लीजिएगा बाईस में बिहार की पहली वार्षिक वाटर बर्ड जनगणना आयोजित की गई, इसको ध्यान रखिएगा। बाकी कितना क्या है इसमें नहीं जानना है, ठीक ना। फिर आपका बिहार की नदियों में डॉल्फिन, घड़ियाल, टर्टल की प्रजातियों को पुनर्प्राप्ति का कार्यक्रम चल रहा है। लुप्त प्राय ग्रेटर एडजुटेंट स्टार की पुनर्स्थापना को उत्कृष्ट कार्य किया गया, जिससे राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इनको क्या मिली, सराहना मिली, ये भी आप देख लीजिएगा। यहाँ देख लीजिएगा वाल्मीकि बाघ रिजर्व टाइगर में गंडक तटीय क्षेत्र में गंडे के पुनर्स्थापना की परियोजना चल रही है। ये सब स्टेटमेंट बना क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बाकी भारत सरकार द्वारा दो हज़ार तेईस तक कालाजार उन्मूलन का लक्ष्य को बिहार राज्य ने बाईस में ही पूरा कर लिया। क्रॉप सर्वे मतलब फसल का सर्वे डिजिटल रूप में पांच जिला शेखपुरा, लखीसराय, मुंगेर, नालंदा, जहानाबाद में आधार पर किया गया था। बाकी अगर यहाँ से हो तो आगे भी किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ध्यान रखिएगा दुबई में संपन्न कॉप ट्वेंटी एट सम्मेलन में जल जीवन हरियाली अंतर्गत किए गए प्रयासों को वैश्विक स्तर पर सराहना सराहना मिली है, जिसको चतुर्थ राष्ट्रीय जल पुरस्कार दो हज़ार बाईस में सर्वश्रेष्ठ राज्यों की श्रेणी में तृतीय पुरस्कार एवं बाईसवें C S I E governance परियोजना श्रेणी में अवार्ड ऑफ एक्सलेंस मिला, जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ। ठीक है, चलिए बाकी बिहार में विरासत वृक्षों के सर्वे संरक्षण के लिए बिहार हेरिटेज ट्री ऐप की शुरुआत की गई है। इस ऐप के माध्यम से 50 वर्षों से अधिक पुराने दुर्लभ प्रजातियों के वृक्षों को पहचान करके इसमें रखा जाएगा। चलिए बाकी एक देख लीजिए, लघु कर कर दाताओं की सुविधा के लिए Q R P M quarterly returns with monthly payment योजना भी लागू की गई थी। ये हो सकता है फुल फॉर्म अगर कभी कोई पूछ देता है। बाकी एक मिशन दक्ष बिहार सरकार शिक्षा विभाग ने चलाया था कक्षा तीन से लेके आठ तक के कमज़ोर बच्चों के लिए, जिसका मैथ या साइंस कमज़ोर था, ये ध्यान रखिएगा। बाकी एक और फैक्ट आपको ये पता होना चाहिए, डिजिटल मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना भव्या, ये प्रथम चरण की योजना चार जिलों में मुजफ्फरपुर, नालंदा, गोपालगंज, सीवान में लागू किया गया है। अगर ये सही होगा तो इसको आगे भी लागू किया जाएगा। संबल योजना का संबंध दिव्यांग जन सशक्तिकरण से संबंधित है। मुख्यमंत्री क्षेत्र विकास योजना मतलब कि रीजनल लेवल पर बिहार में जहाँ कुछ अगर जहाँ पिछड़ा हुआ क्षेत्र है तो उसका विकास योजना के लिए जो है ना मुख्यमंत्री क्षेत्र विकास योजना एक ग्यारह बारह में शुरू किया गया है। फुलवरिया डैम नवादा जिला में, ध्यान रखिएगा। कजरा लखीसराय में सौर ऊर्जा लगाने की बात चल रही है। अभी वर्तमान में तेरह जल विद्युत परियोजनाएँ हैं जिसमें कुल क्षमता चौवन मेगावाट उत्पादन की बिजली है। ग्यारह और बन रहा है, अगर ग्यारह ये बन जाएगा तो नाइन पॉइंट थ्री मेगावाट इसमें है क्षमता, ठीक है। चलिए, पहल एक कार्यक्रम है बिहार सरकार चला रही है। ये स-, ये पहल कार्यक्रम क्या है? इंजीनियरिंग एंड पॉलिटेक्निक कॉलेज के जो भी शिक्षक पढ़ाते हैं वहाँ लोकल स्कूल में जाके गणित, साइंस ऐसे सब विषय पढ़ाएंगे। लोकल स्कूल में नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व को इंजीनियरिंग एंड पॉलिटिकल पॉलिटेक्निक कॉलेज के शिक्षक पढ़ाएंगे। इसको पहल कार्यक्रम नाम दिया गया है, ठीक ना। एस डी आर एफ जो है का जो संस्था संस्थान कहाँ बिहटा पटना में बन रहा, आज के न्यूज़पेपर में इसका दिया गया है। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट दो हज़ार तेरह पहला राष्ट्र था जिसने बिहार जो अपने में लागू किया था। बिहार लोक शिकायत निवारण अधिकार जो है ना ये पाँच जून दो हज़ार सोलह को लागू हुआ था। ये भी पूछा जा सकता है कब लागू किया गया था, ठीक है। चलिए, बाकी बिहार सरकार में जो भी राज्यकर्मी बिहार सरकार के हैं उनकी सेवा शर्त क्या है, उसका सर्विस बुक क्या है, सेवा पुस्तिका क्या है, उनका और भी जॉब का क्या स्ट्रक्चर है, क्या संरचना है, कैसे पेमेंट होगा, इसके लिए जो है ना एक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम काम करती है, एच आर एम एस। ये भी ऐसा आपको फन पूछा किससे संबंधित है। एक मतलब पब्लिक सर्विस प्रदान कर, लोक सेवा प्रदान करने के लिए एक अलग से एक मतलब एकीकृत प्लेटफॉर्म बन रहा है, उसका नाम है यूनिफाइड सर्विस डिलीवरी प्लेटफॉर्म, उसको बिहार वन भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, मतलब कि जो भी सेवाएं हैं उसको प्रदान करने के लिए ऑनलाइन ऐसा प्लेटफॉर्म बन रहा है। चलिए, बैंक का जो जमा खाता में जो पैसा जमा होता है वो पूरी तरह जो डिजिटलाइजेशन किन किन जिलों का हो चुका है, जहानाबाद, अरवल और शेखपुरा। सितंबर 2024 में टारगेट है कि और भी बाकी जिलों में इसको किया जाना, किया जाने का लक्ष्य है, ठीक ना। एक मुख्यमंत्री खेल विकास योजना है, ठीक ना।
इसके तहत देखिए बिहार सरकार भी क्या-क्या खेल के विकास के लिए कर रही है। एकलव्य राज आवासीय खेल ट्रेनिंग सेंटर खोल रही है। राज मतलब कि आवासीय, वहाँ बच्चे रहेंगे, खेलकूद करेंगे, ठीक ना, बाकी सीखेंगे। प्रखंड स्तर पे स्टेडियम बन रहा है इसी योजना के अंतर्गत, और हर एक जिला में एक खेल भवन भी बन रहा है और उसमें व्यायाम भवन भी बन रहा है। ये सब मुख्यमंत्री खेल विकास योजना के तहत हो रहा है। ये योजना काफ़ी चर्चा में इस बार है, इसलिए मैं ऐसा बताने का आपको कोशिश किया। बाकी एक Khelo India state centre of excellence की स्थापना जो है ना कंकड़बाग पटना में हुआ है, ये भी आप ध्यान। बाकी देखिए इसमें पेपर जो बजट का मैं पेपर कटिंग ही ले लिया हूँ। अगर आपके पास थोड़ा टाइम है इसको थोड़ा सा वीडियो पॉज करके कुछ डेटा देखिए, जो मैं तीन डेटा है देख लीजिए, जैसे कि रेवेन्यू रिसिप्ट देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, टोटल रिसिप्ट देखिए बढ़ी रहा दिख रहा है आपको। फिर नीचे देखिए यहाँ आइए, हाँ यहाँ पे देखिए रेवेन्यू डिफिसिट यहाँ पे देखिए दिया गया है। फिर आपका प्राइमरी डिफिसिट देखिए यहाँ पे दिया गया है, देख लीजिएगा। जीएसडीपी यहाँ पे देखिए बढ़ रहा है, ये भी दिया गया है। और जो आपका फिक्सल डिफिसिट है यहाँ देखिए दिया गया था। हालांकि मैं पहले भी ऑलरेडी आपको इन सब चीज़ों को बता देंगे, बाकी फिर भी आप कभी भी ऐसी चीज़ों को एक बार पीडीएफ इसको जरूर देख लीजिएगा। बाकी डिपेंड डिपार्टमेंट वाइज कहाँ कितना कितना खर्चा, एजुकेशन देखिए पहले नंबर पर है, फिर रूरल, फिर सोशल, ये कम से कम तीन टॉप का याद रखिएगा। बाकी अगर आप ये नहीं भी याद रखेंगे तो चल जाएगा। अब आइए ग्रीन बजट जो बिहार सरकार का है उसमें दो ये देखिए बजट शुरू कब, मतलब कि इसको अलग से, मतलब इसको कब स्टार्ट मतलब किया गया था, मतलब ग्रीन बजट मतलब ये है कि सरकार जो मेन बजट है उसमें कहाँ कहाँ कितना कितना पैसा पर्यावरण के लिए खर्च कर रही है वो सब इसमें दिखाया जाता है, ठीक ना। जैसे कि ये इसको अलग से तैयार, इसको तैयार जो किया गया था बीस इक्कीस से, ये फर्स्ट स्टेट था जिसने हरित बजट का निर्माण किया, किसने, बिहार। और इस बार का जो कुल बजट देखिए आपका लगभग इतना करोड़ रुपये है, तेरह हज़ार आठ सौ तेईस पॉइंट उन थ्री नाइन करोड़। ये जो ना जीएसडीपी का वन पॉइंट फोर प्रतिशत है और कुल बजट जो अभी मैं बताया कुल बजट का, का फोर पॉइंट नाइन पर four point nine six percent है। ये डेटा याद रख सकते हैं। बाकी जो मेन देखिए थीम क्या है इसमें बजट में, हरित बजट में देखिए क्या क्या सरकार करेगी। देखिए इसमें जो है ना हरित संरचना पर फोकस रहेगी, प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन करेगी, हरित अर्थव्यवस्था रोजगार पर फोकस करेगी, जमीन का सदुपयोग पर फोकस करेगी, जलवायु परिवर्तन पर फोकस करेगी। इसको मेन इसमें प्राथमिकताएं दी गई है, ठीक ना। चलिए बाकी स्वच्छता, अपशिष्ट प्रबंधन, वायु जल प्रदूषण में कमी तथा जैव विविधता और प्राकृतिक संरक्षण थीमों में भी इसको बांटा गया है। जल जीवन हरियाली जो योजना है बिहार सरकार काफ़ी फेमस है, 2019 में चालू किया गया है। एक गार्लैंड ट्रेचिंग एक है, ये साउथ बिहार के वन या जंगल में बनाया जा रहा है ताकि जल संरक्षण को मतलब गड्ढा करके ऐसा करके कुछ सिस्टम है इसमें। गार्लैंड ट्रेचिंग साउथ बिहार में, नॉर्थ बिहार में नहीं, साउथ बिहार के जंगलों में जल संरक्षण और पर्यावरण या जैव विविधता को बचाने के लिए है। बाकी ध्यान रखिएगा, क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब 2022 में स्थापित किया गया जर्मनी के सहयोग, ताकि क्लाइमेट चेंज किस तरह से कैसे है इसमें जर्मनी का हम लोग सहयोग ले रहे हैं।
विक्रमशिला गांगे डॉल्फिन अभ्यारण्य सुल्तानगंज से लेकर कहलगांव भागलपुर में है, ये 60 किलोमीटर तक लंबा है, ये गंगा नदी में है, ठीक ना। गज परियोजना कहाँ? पश्चिम चंपारण में चल रहा है। कुरपा पहाड़ कहाँ है? गया जिले में, गया जिले में फतेहपुर जगह का नाम है, और यहीं पे एक, अ, ढुंगेश्वरी पहाड़ी भी गया जिले में, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक। चलिए, धुआं और मांझर कुंड कहाँ है? रोहतास में है, क्वेश्चन पूछा सकता है। और तुतला भवानी मंदिर भी कहाँ है? रोहतास में। ये सब आपको इस बार के मतलब पीडीएफ में इसमें दिया गया। चाइल्ड बजट की जहाँ तक बात है, ये शुरू हुआ है 13-14 से, ये आप डेटा याद रख सकते हैं, ठीक ना। ग्यारह नवंबर 2022 को बिहार के स्कूलों में बैग लेफ्ट डे चल रहा है, ये हर एक शनिवार को चल रहा है और इसमें बच्चे बैग नहीं लाते हैं शनिवार को। तो होता क्या है स्कूल में? स्कूल में होता है बच्चों को आपदा और उससे कैसे बचा जाए इसकी जानकारी दी जाती है। बाकी बिहार के सरकारी स्कूलों में पीटीएम मीटिंग भी हो रहा है, ये अक्टूबर 2022 से शुरू होती है। इस पूछे ये पूछेगा बैग लेफ्ट डे किस दिन? शनिवार के दिन। बाकी बिहार के बच्चों और भारत के बच्चों कुछ तुलनात्मक कुछ यहाँ पे इंडेक्स है, जैसे कि एक बार पूछा था बाल लिंगानुपात 0 से लेकर 6 वर्ष तक का, देखिए बिहार का कितना है? 935 है। बाल लिंगानुपात 0 से लेकर आठ, जीरो से अठारह बच्चे बिहार में कितना है? आठ सौ संतानवे। आप इसको अगर याद रखना चाहते हैं तो एक बार याद रख लीजिए, बाकी इसमें फैक्ट आपको याद रखने का लिंक नहीं है। इसे और ध्यान रखिएगा, जो जैव विविधता पार्क जो अररिया, अररिया में बन रहा है, ये कुशियार गांव में बन रहा है, ठीक ना। और ये जो नेशनल हाईवे 57 है, ये हाईवे जा रहा है, हाईवे के बगल में गांव का नाम है कुशियार गांव, वहीं पे जैव विविधता पार्क बन रहा है, लेकिन डिस्ट्रिक्ट का नाम अररिया, लेकिन नेशनल हाईवे 57 में एक बार शायद 64 या 63 में क्वेश्चन पूछा था, जैसे पूछ देगा कि नेशनल हाईवे 57 कहाँ से कहाँ गुजरती है, पूर्णिया टू भागलपुर, पूर्णिया टू सुपौल, ऐसे करके, तो पूर्णिया टू क्या डालिएगा? अररिया। ये आपको ऐसा क्वेश्चन भी यहाँ से अलग से बन सकता है। एक उन्नयन कार्यक्रम है बिहार सरकार का, ये स्मार्ट क्लास स्थापित करता है secondary and higher secondary school, मतलब कि नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक स्कूलों में स्मार्ट क्लास उन्नयन कार्यक्रम, इसकी शुरुआत बांका से हुई थी। ये भी फैक्ट में पहले वाले बिहार इस वीडियो में बताया था। अब आइए आपका जन, जनवरी, जनवरी बहुत कुछ नहीं है, बस ये 2008-9 से शुरू हुआ है। जेंडर समानता, लिंग समानता की बात जो आपका एफडीजी गोल नंबर 5 में किया गया है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन पूछ चुका है यहाँ से, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना जो है, इसका जो मेन जो ऑब्जेक्टिव है आपका जो, अ, अ, आपका इसमें, अ, जो मेन टारगेट जो शिशु हत्या होती है उसको रोकना है, बर्थ बच, बच्चा जब उसका रजिस्ट्रेशन कराना है, ठीक ना, बच्चों को टीकाकरण का बात करना है, सेक्स रेशियो को बढ़ाना है, तो इसमें कई सारे इसके ऑब्जेक्टिव हैं। ये सारे ऑब्जेक्टिव एक बार आप इसको पढ़ लीजिए। चाइल्ड मैरिज को ख़त्म करना है, ठीक ना। अब इसमें होता क्या है, कन्या के जन्म पे दो हज़ार, फिर कन्या के एक वर्ष पे एक हज़ार, फिर करके कन्या के दो वर्ष पे, तो ऐसे करके सरकार जो है ना उसको जन्म से लेके स्नातक तक सब मिला के पैसा जो है ना उसको देती है। ये बीपीएससी स्टेटमेंट बना क्वेश्चन पूछ दिया था, जन्म से लेके अपना स्नातक तक, ये आप ध्यान रखिएगा। बाकी जो भी अभी मैं आपको बताया उसका जो ओरिजिनल पीडीएफ जो मैं डाउनलोड किया हूँ उसको मैं अच्छे से अंडरलाइन कर दिया हूँ। इसमें देखिए मैं एक बात लिख भी दिया हूँ, बीपीएससी पीटी, हालांकि इसमें बजट में बहुत चीज़ मेंस के लिए भी है, इसमें मेंस का क्वेश्चन भी बना के दिया, लेकिन मेंस का उत्तर मैं नवंबर बीस नवंबर के बाद आपसे डिस्कस करूंगा, लेकिन फिर मैं लिख दिया हूँ बीपीएससी पीटी एंड मेंस के लिए Bihar Budget का मूल पीडीएफ पढ़ें, क्योंकि पीटी मेंस में हूबहू लाइन उठाकर क्वेश्चन यहीं से बनाता है। इस मूल पीडीएफ में इंपॉर्टेंट लाइन को हाईलाइट कर दिया गया है, साथ ही मेंस हेतु जो प्रश्न बन सकता है वो भी दे दिया हूँ। ये हिंदी के पीडीएफ में भी मैं कर दिया हूँ और इंग्लिश के पीडीएफ में भी कर दिया हूँ। मैं दोनों ग्रुप में भेज दूंगा, टेलीग्राम पे भेज दूंगा, आप उसको डाउनलोड करके एक बार पढ़ सकते हैं। देखिए मैं इस तरह से डाउनलोड कर दिया हूँ, कौन पीटी के लिए है, और देखिए मैं क्वेश्चन भी बना के दे दिया हूँ। बिहार की जीडीपी पिछले दस वर्षों में वन पॉइंट फाइव गुना की वृद्धि हुई है, इसके पीछे क्या कारक हैं, ऐसा क्वेश्चन मेंस में ऑलरेडी पूछ चुका है और पूछा था शायद छियासठ में, छियासठ छियासठ में बीपीएससी में बिहार का जो ग्रोथ रेट है दो अंकों में है, इसके इनमें किन किन क्षेत्रों का योगदान है। तो मेंस का क्वेश्चन हो या पीटी का क्वेश्चन हो, आप थोड़ा बहुत अनुमान लगा सकते हो on the basis of previous year question. तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एक बार आपको पढ़ना जरूरी है। करूँ मैं मेंस के टाइम में मैं करूँगा, बाकी इसको मैं अच्छे वर्णन कर दिया हूँ। इसमें लगभग तीस चालीस में मेंस का क्वेश्चन भी देखिए सब यहाँ आपको दिख रहा होगा, आठ मार्क्स का या थर्टी एट मार्क्स का। तो आप इसमें पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इसको यूज कर सकते हैं। हाँ, मेंस के लिए मैं इसमें अलग से चीज़ें करूँगा। इसमें एक सौ दस पेज का है, एक सौ दस पेज में सब इंपॉर्टेंट नहीं है, मुश्किल से इसमें दस पेज ऐसा जो कि आपके एग्जाम के लिए है, जो एग्जाम के लिए मैं इसको ऑनलाइन कर दिया हूँ। प्लीज़ एक बार अगर टाइम है तो आप इसको जरूर पढ़ें, आपको फ़ायदा होगा। ये चाइल्ड बजट है, इसमें भी जो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि एग्जाम में पूछ सकता है वो मैं इसमें अंडरलाइन कर दिया हूँ। ये दोनों हिंदी में आपको मैं शेयर कर दूंगा। जेंडर बजट में इसमें एक चीज़, एक खासियत है कि इसमें बहुत सारा स्कीम जो महिलाओं से संबंधित है वो एक जगह ही काफ़ी अच्छे से दिया है। मैं इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ अंडरलाइन कर दिया और मैं आपको कुछ कुछ इसमें बताया भी हूँ। तो एक बार आपसे रिक्वेस्ट है, कम से कम जो स्कीम है, जो योजनाएं जो महिलाओं से संबंधित है उसको एक बार जो है ना सिर्फ उसके ऑब्जेक्टिव को पढ़ लीजिएगा और कब वो इस जगह पर ना मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना, इसमें जो सरकार पैसा देती है गरीब परिवार बच्ची के शादी के लिए, मुख्यमंत्री कन्या योजना यहाँ से मैं अभी आपको बताया ये है, ठीक है, मुख्यमंत्री नारी शक्ति योजना, इसमें कुछ कुछ ना आपको कई सारा स्कीम दिया गया है। हालांकि मैं इन सारे स्कीम का एक पीडीएफ में टाइप करा के मैं ग्रुप में शेयर कर दूंगा, लेकिन तत्काल आप इसको एक बार जरूर इसको पढ़ लीजिएगा। बाकी इसमें लगभग जो भी बजट का चीज़ था बता दिया। अगर और इसमें अगर कुछ हमको लगेगा जब मैं इसको कभी वेट करूँगा तो और भी हो सकता है मैं एक लेक्चर लूँ जो कुछ स्कीम बच गया। एक जो लेक्चर आएगा वो इकोनॉमिक सर्वे पे आएगा। इकोनॉमिक सर्वे जो बिहार सरकार का है उसमें कुछ चीज़ें कभी-कभी पूछ देता है पीटी में भी, तो मैं एक पूरा का पूरा जो भी बहुत, चूँकि वो काफ़ी उसमें ज़्यादा पेज है, काफ़ी अधिक चैप्टर उसमें शायद चौदह चैप्टर है, उसमें जो भी चीज़ें पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से होगा, जैसा लास्ट ईयर भी मैं लिया था, तो मैं कोशिश करूँगा इसी तरह लगभग आधे घंटे या बीस मिनट वीडियो में उसको भी चीज़ें मैं बता दूंगा। बाकी आपका सेवेंटी BPSC PT के लिए लेक्चर पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा अपलोड हो चुका है, आप उसको देखिए। इसी तरह अभी बिहार स्पेशल का कुछ वीडियो बाकी है। एनसीईआरटी सीरीज जो मैं शुरू किया हूँ, हिस्ट्री का मैं लिया था, उसमें सिर्फ मैं नेशनल मूवमेंट बताया हूँ। आप लोग वीडियो ध्यान से देखते नहीं हैं। मैं बताया हूँ कि उस लेक्चर स्टार्टिंग में बताया हूँ, क्लास एट, क्लास टेन और क्लास ट्वेल्थ में जो नेशनल मूवमेंट है, खास करके 1850 से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक का जो भी घटनाक्रम है, मैं उसको उसमें कवर किया हूँ। उसमें पूरा पूरा क्लास एट का बुक नहीं है या पूरा क्लास ट्वेल्व का एनसीईआरटी बुक उसमें शामिल नहीं किया गया है, सिर्फ मैं इस टॉपिक को कवर किया। उसमें भी क्लास टेन का जो एनसीईआरटी, न्यू एनसीईआरटी बुक है, उसमें एक ही चैप्टर मैं कवर किया, क्योंकि एक ही एग्जाम में पूछता ही, एक ही चैप्टर उसमें आपके सिलेबस के लायक है। तो बाकी के लेक्चर जैसे कि अब जैसे मान लीजिए कि 1857 की क्रांति है, ओके, तो ये न्यू एनसीईआरटी क्लास एट में भी है और क्लास ट्वेल्थ में भी है, तो मैं इसको एक साथ कवर कर लूँगा। तो कोशिश ये है कि क्लास एट या सिक्स सेवन एट या जो भी एनसीईआरटी, न्यू एनसीईआरटी है, एक टॉपिक जिस जिस क्लास में उसको मैं एक ही साथ कवर करूँ। जैसे कि अगर मैं ज्योग्राफी शुरू करूँगा, जैसे कि एटमॉस्फेयर है, तो मैं कोशिश करूँगा class six seven eight nine ten eleven twelve जहाँ तक जहाँ एटमॉस्फेयर का टॉपिक मैं एक ही साथ कवर करूँ। उसमें क्या होता है कि एक इंटीग्रेटेड में पढ़ाई हो जाती है, जहाँ से क्वेश्चन आपका ज़्यादा सॉल्व होता है। तो यही प्रयास है। मैं फिर बोलता हूँ, मैं स्टार्टिंग में बताया था कि मैं पूरा सिलेबस आपको कवर नहीं करा रहा हूँ इस, इस सेवेंटी BPSC PT के सीरीज में, मैं सिर्फ उस एरिया पे फोकस कर रहा हूँ मैक्सिमम जहाँ से क्वेश्चन आता है, जहाँ हम लोग जब पढ़ाई करते हैं मैक्सिमम टाइम हम छोड़ देते हैं, चाहे एनसीईआरटी का हो या किसी और स्टैंडर्ड बुक का है। तो बने रहिए। बाकी मेरा अभी भी आप लोगों को सलाह है कि पढ़ने का टाइम टेबल आपके पास होना चाहिए। अभी जो बचा हुआ समय चालीस पैंतालीस दिन है, आप अच्छे से यूज कीजिए। दुर्गा पूजा नज़दीक है, दीपावली आएगा, फिर छठ पूजा आएगा, इस बार कोई भी पर्व मत मनाइए, मैं पहले भी बता चुका हूँ। अच्छे से पढ़ लीजिए, एक दो दिन बिजी रहिए दुर्गा पूजा में, एक दिन दीपावली में, एक दिन छठ में, तीन दिन से अधिक समय प्लीज़ इस बार मत दीजिएगा। अगले साल मेंस दे के आराम से धूमधाम से ये सब पूजा पाठ कीजिएगा, जो भी चीज़ें हैं। लेकिन इस बार पढ़ने का समय अच्छा मौका है, पढ़िए। बाकी मेरा यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम चैनल भी आपको बहुत सपोर्ट करेगा, चाहे पीटी हो, मेंस हो, इंटरव्यू है, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.